हेलो फ्रिंड्स कैसे हैं आप लोग उमीद करते हैं दोस्तों आप लोग अच्छे होंगे आज किस वीडियो में जानने का प्रियास कहेंगे सीबैट यानि साइको टिस्ट का रिजल्ट कब तक जारी हो सकता है और कौन से जोन है ऐसे जहां पे आपका स्टिशन मास्टर केवल साट पे बनने वाले हैं तो इस करब में दोस्तों पहला जोन है त्रिवंत पूरम जहां पे केवल लोग जो है वो सिक्स्टी के अप्रॉक्स में फाइनल सेलेक्शन तक पहुंच सकते हैं देखे साथियों यदि त्रिवंत पूरम की बात करे तो यू आर यानि सिक्स्टी तक पहुंच सकता है बाकी यू बीसी सिस्टी की बात करें तो यहां पे केवल 50 पे ही स्टेशन मास्टर जो है वो लोग बनने वाले हैं यहां यह आपको जानगारी होनी चाहिए साथियों कि सेवेंटी और थर्टी के रिसियों में आपका फाइनल सेलेक्शन था उसमें से एक से दो केंड़ेट जो है वो तो अलरड़ी एकजाम में बैठे ही नहीं बाकी दो से तीन केंड़ेट ऐसे होंगे जो की एट्व मेडिकल क्रेटियों को फुल्फिल नहीं करते होंगे बाकी केंड़ेट में से कुछ केंड़ेट ऐसे होंगे दोस्तों जिनका जो साइको है वो किलियर नहीं हो पाएगा तो ऐसी सिते में आपका कटफ यहाँ पे बहुत जादा इंक्रीज नहीं करेगा मुश्किल से आपका जो है वो तीन से चार मार्क्स तक इंक्रीज हो पाएगे और वहीं यू आर को देखे दोस्तों तो मैक्सिमम यहाँ पे 60 तक जा सकता है और OBC, SC और ST का दुखर यहाँ पे बल्ले बल्ले है यह केवल 50 के अंदर ही इनका चयन फाइनल सेलेक्शन तक हो जाएगा तो पहला जोन मैंने आपको बता दिया त्रिवंत पूरम जहाँ सेलेक्शन जो है एहमदाबाद जोन ठीक है एहमदाबाद जोन के अंदर भी आपका फाइनल सेलेक्शन जो है वो मुस्किल से आपका 60 से लेकर के 65 तक जाने वाला है अगर OBC, SC और ST काटेगरी की बात करें दोस्तों तो देखिए इनका कटफ कितना लगा है 50 लगा है, SC का, ST का 46 लगा है OBC का 56 लगा है तो मुस्किल से کतना इंक्रिमेंट हो पाएगा दोस्तों मुस्किल से आपका जो है वो 4 से 5 नमबर ही इंक्रिमेंट होने वाले हैं और यहाँ पे खास करके SC, ST, R, OBC काटेगरी के बात करें दोस्तों तो मुस्किल से आपका साट जो है वो फाइनल सेलेक्षन के लिए जाने वाला है वहीं एड़ी यूर की बात करें तो 65 से 66 तक जो है वो इनका मार्क्स इंक्रिमेंट कर सकता है फाइनल मेरिट के सेलेक्षन के लिए क्योंकि friends देखें यहां पर कई candidates ऐसे होंगे जो कि आपका psycho test में छटेंगे कोई A2 medical criteria को fulfill नहीं कर पाएंगे किसी ने exam नहीं दिया होगा किसी ने exam छोड़ दिया होगा तो इन condition के अनुसार से maximum आपका जो है वो 4-5 marks इन में बढ़ने वाले हैं तो यहां भी आपका final selection जो है दोस्तो 60 के अप्रॉक्स में हो जाने वाला है तो care friends इन zone से जिन्होंने फार्म पर रहा है उनके लिए तो बहुत अच्छी बात है और final selection तक वो easily यहां से पहुँच सकते हैं यदि उनका psycho का test अच्छा गया होगा तो वहीं दोस्तो अगला जोन की और मैं आपको आगे ले करके चलता हूँ साथियों अगला जोन आप देख पा रहे होंगे यहां भी काफी कम cut up रहा है आपका civet के लिए और यहां भी final selection जो है वो बहुत ही कम marks पे होने वाला है अगर यूर की बात करें दोस्तो तो 64 यहां पे cut up लगा है SC का 48, ST का 48, OBC का 56 तो देखे इन तीनों के टेगरी का बात करें खास करके SC, ST का तो आपका maximum जो है वो 55 तक जा सकता है final merit के लिए वही साथ ही हो यह थी OBC की बात करें तो मुस्किल से यह जो है वो 60-62 तक final merit के लिए जा सकते हैं तो देख सकते हैं दोस्तो इन तीनों के टेगरी के अंदर आपका final चायन जो है वो 60 के अंदर ही रह रहा है जबकि थोड़ा सा यूर के टेगरी के बात करें तो 70 के आसपस यहां पर final merit के लिए चायन जो है वो हो सकता है तो देख सकते हैं दोस्तों कितना cut-off इन में increment कर सकते हैं यदि आप 2015 के अंदर विगेंसी आई वे थी NTPC का उसका साइको टेस्ट के बाद final merit का आप cut-off देख रहे होंगे तो वहां पर आपको maximum प्रतिक जगह पर जो है वो तीन से चार marks increment हुए दिखाई देंगे तो बस उसी का एक अधार बना कर कि आप जान सकते हैं दोस्तों कि कितना cut-off increment कर सकता है क्योंकि जन्मिन सी बात है दोस्तों पिछला बार भी केवल 8 गुना candidate का आपका चैन हुआ था आपका साइको टेस्ट के लिए और इस बार भी आपका 8 गुना candidate का चैन हुआ था तो ratio सेम ही रहने वाला है दोस्तों बहुत जादा उतार चाड़ा आपको देखने को नहीं मिलेगा अगर चैन नहीं जोन की बात करें तो आपका वही यू आर का 70 के अप्रॉक्स में और SC-ST का पचपन OBC का आपका 62 के अप्रॉक्स में जो है वो final selection हो जाएगा स्टिशन मास्टर लोग बन पाएंगे अगला जोन है दूस्तों गोवा हाटी यदि गोवा हाटी की बात करें तो यहां पे भी देखे कट अफ काफी कम रहा है SC का केवल 49, ST का 38, मतलब यहां पे final चले selection के लिए मुश्किल से 45 चाहिए, 45 पे लोग यहां पे स्टिशन स्टिशन मास्टर जो है वो इसली बन पाएंगे हालांकि OBC का 65 तक जा सकता है और UR कैटेगरी का थोड़ा सा 72 के असपस जा सकता है बाकि देख सकते हैं दोस्तों यहां पे भी काफी कम रहने वाला है final selection के लिए और यहां पे भी आपका final चैन जो है दोस्तों station master के लिए खास करके OBC कैटेगरी का और आपका UR कैटेगरी का जबकि ACS टेगरी का दोस्तों तो आपका 50 के अप्रॉक्स में ही final selection हो जाएगा तो यह कुछ ऐसे जोन थे दोस्तों जहां पे selection लेना काफी easy है और यहां पे लोग यदि form भरे हैं और definitely यदि साइको clear करके आये हैं तो च जुलाई का आपका CBAT लिया गया था और आज जो है वह चार सितंबर है तो आप समझ सकते हैं लगबक जो है वह 34 दिनों का समय गुजर चुका है और अभी तक इसके regarding कोई भी ऑफिस से लबडेट देखने को नहीं मिला है और हलांकी फ्रेंड्स अभी CBT1 के revised result के यह regarding जो है ज्यादा परभव नहीं पढ़ने वाला है बाकि result की बात करें दोस्तों तो maximum यह संभावना बन रहा है कि इसी सब्ता के अंदर आपका जो है वह result को प्रब्लिस कर दिया जाएगा CBAT का हलांकि जैसे ही इसके regarding कोई official अपडेट आता है दोस्तों मैं आपको सबसे पहले आपकार